Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक bragg's law के बारे में डिस्कस करेंगे। Bragg's law for x-ray diffraction भी आप कह सकते हैं, जो कि 1913 में प्रपोज किया था सबसे पहले लॉरेंस ब्रैग और उनके फादर हेनरी ब्रैग ने। हम लोग इसका डेरिवेशन भी करेंगे, तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, आपके डाउट जरूर क्लियर होंगे। देखिए 1930 में इन दोनों लोगों ने मिलकर इसको प्रपोज किया, उसके लिए 1915 में इन लोगों को नोबेल प्राइज़ मिला और ये पहले ऐसे फादर सन थे जिनको साथ में नोबेल प्राइज़ मिला। तो ये आपने समझा। अब चलिए समझते हैं कि ये होता क्या है और इसका मतलब यूज़ क्या है, बहुत ज़्यादा इसका एप्लीकेशन है। तो इससे हमें पता चलता है कि एक्सरे जो है वेव है, क्योंकि हम एक्सरे का इस्तेमाल करेंगे bragg's law में। और हमें ये पता चलता है periodic arrangement of crystal, crystalline solid, ये हमें प्रूव होता है कि भाई क्रिस्टलाइन सॉलिड मतलब क्रिस्टलाइन सॉलिड में क्या होता है, पीरियोडिक अरेंजमेंट होता है एटम्स का, और इंटरप्लेनर स्पेसिंग हमको पता चलेगा, मतलब कि क्रिस्टल प्लेन के बीच की डिस्टेंस हमको पता चलेगी, उसको हम कहते हैं इंटरप्लेनर स्पेसिंग। तो ये सारी चीज़ें हमको पता चलती है। तो चलिए देखते हैं हम लोग इसको। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा लॉ ऑफ डिफ्रैक्शन। तो लॉ ऑफ डिफ्रैक्शन क्या हमें बताता है कि जैसे मान लीजिए ये आपका यहाँ पे क्रिस्टलाइन सॉलिड है, यहाँ पे ये, और इस पे पड़ रही है एक्सरे। क्या पड़ रही है? एक्सरे। तो जब एक्सरे पड़ रहा है इस तरीके से एटम्स पे, तो वो क्या करता है, एक्सरे को ऑल पॉसिबल डायरेक्शन में स्कैटर कर देता है, ऑल पॉसिबल डायरेक्शन में स्कैटर कर देता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हर पॉसिबल डायरेक्शन में स्कैटर कर रहा है। तो अगर हम कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन ले लें सारे के सारे एटम से, मान लीजिए इस डायरेक्शन को हम ले रहे हैं, तो क्या होगा? तो आपको मालूम है कि एक्सरे जो है एक वेव की तरह ही होती है, वेव होती है, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। तो क्या होगा, जब ये आगे की तरफ इस तरफ जाएँगे तो क्या होंगे, इंटरफेयर होंगे। जब ये इंटरफेयर होंगे तो कुछ ना कुछ पैटर्न हमको मिलेगा। अगर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है तो हमें पैटर्न कुछ ब्राइट मिलेगा, अगर डिस्ट्रक्टिव है तो हमें डार्क मिलेगा। इस तरीके से आप समझ सकते हैं इसको। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्सरे डिफ्रैक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है, एक्सरे डिफ्रैक्शन। ये हमें बताया था लो ने, लॉ डिफ्रैक्शन भी जिसको कहा जाता है। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, मैं एक बार फिर रिपीट करना चाहूँगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, radiation, x-ray radiation, x-ray beam of radiation पड़ रही है यहाँ पे, और ऑल पॉसिबल डायरेक्शन में स्कैटर हो रही है। अगर हम किसी एक डायरेक्शन का ले रहे हैं तो वहाँ पे क्या हो रहा है, डिफ्रैक्शन हो रहा है, आपको मालूम है इस तरीके से डिफ्रैक्ट हो रहा है। तो वो आगे चल के या फिर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी, जिससे हमें डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलेगा। इसको हम लोग लॉ डिफ्रैक्शन कहते हैं। अब इसमें इन्होंने क्या किया, ब्रैग ने क्या किया, ब्रैग ने कहा कि ये जो डिफ्रैक्शन है, जो ये डिफ्रैक्शन, जो ये डिफ्रैक्टेड बीम है, इसको हम लोग रिफ्लेक्शन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। इसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं, रिफ्लेक्शन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। जी हाँ, ये जो डिफ्रैक्टेड बीम आप देख सकते हैं रेड कलर से, इसको हम लोग रिफ्लेक्शन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। कैसे, तो उन्होंने क्या किया कि ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे एटम्स हैं, उन, उन्होंने एक प्लेन मान लिया, क्रिस्टल प्लेन, इस तरीके से एक प्लेन ले लिया।
ये आप ब्लू कलर से यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्रिस्टल प्लेन। तो उन्होंने क्या माना कि ये क्रिस्टल प्लेन है और ये जो है इंसिडेंट रे है और ये जो है रिफ्लेक्टेड रे है। इस तरीके से उन्होंने इसको रिफ्लेक्शन का नाम दिया। किसका नाम दे दिया? रिफ्लेक्शन का। तो उन्होंने क्या किया, डिफ्लेक्टेड बीम को एक रिफ्लेक्शन के फिनोमिनन से जोड़ दिया, जिसमें उन्होंने क्या किया, क्रिस्टल प्लेन मान लिया। अच्छा ठीक है, ये आपको समझ में आया। लेकिन अगर मान लीजिए कि हमारा जो ये स्कैटर्ड रे है मान लीजिए, या स्कैटर्ड रेडिएशन है, इस डायरेक्शन में हमने नहीं लिया होता, मान लेते हैं हमने कुछ इस डायरेक्शन में लिया होता, तब तब तो यहाँ पे एंगल्स इक्वल नहीं हो रहे हैं आपके, ये एंगल ये एंगल इक्वल नहीं हो रहा है, ये एंगल ये एंगल नहीं इक्वल हो रहा है। और रिफ्लेक्शन में क्या होता है, एंगल्स तो इक्वल होने चाहिए भाई, इस कंडीशन में तो ये ठीक है, इक्वल है, हमने एक प्लेन मान लिया इस कंडीशन। तो आप क्या कर सकते हैं, अपने प्लेन को चेंज भी कर सकते हैं, आप इस तरीके से भी प्लेन ले सकते हैं, इस तरीके से भी प्लेन ले सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, जो डिफ्रैक्टेड बीम थी उसको एज ए रिफ्लेक्शन की तरह ट्रीट किया और उन्होंने क्या कर लिया, प्लेन मान लिया, ऐसे ऐसे पैरेलल प्लेन मान लिया। प्लेन क्या होता है भाई, क्रिस्टल प्लेन जो एटम्स को इस तरीके से लिंक करता है। तो उन्होंने एज अ रिफ्लेक्शन इसको माना। तो आई होप आपको समझ में आया होगा bragg's law क्या है। ये लॉ ऑफ डिफ्रैक्शन को एज अ रिफ्लेक्शन ट्रीट करता है, कैसे, क्रिस्टल प्लेन मान के, ऐसे क्रिस्टल प्लेन मान के, जिससे ये इंसिडेंट रे हो गया, ये रिफ्लेक्टेड रे हो गया, इस तरीके से। तो अब चलिए इसको थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं, फिर इसका हम लोग derivation करेंगे। तो यहाँ पे ये आपने समझा कि इसको इस तरीके से माना जाता है। अब आगे क्या होगा, तो आगे हम लोग इसका derivation करेंगे। उससे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं, जैसे कि ये यहाँ पे हमने लॉरेंस ब्रैग ने एक्सप्लेन किया था इस रिजल्ट को, modelling the crystal as a set of discrete parallel lines, ये आप लोग पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे जो क्रिस्टल पैरेलल लाइंस है, इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो होगी डी। क्या होगी, डी। इसको हम लोग पिछले वीडियोस में पढ़ ही चुके हैं अच्छे से। और ये प्रपोज किया गया कि incident x-ray radiation would produce a Bragg peak if their reflection of the various plane interfere constructively. और इनका जो रिफ्लेक्शन है वो अगर कंस्ट्रक्टिवली मिल रहा है तो वो क्या होगा, हमें पीक मिलेगा, उसको हम लोग ब्रैग पीक कहेंगे। अब ये आपने समझा bragg's law. अब हम लोग समझते हैं ब्रैग condition. Bragg's law क्या है कि ये डिफ्रैक्टेड बीम को एज अ रिफ्लेक्शन ट्रीट करता है क्रिस्टल प्लेन को मान के, क्रिस्टल प्लेन को मान के। तो ये आपने समझा। अब यहाँ पे हम लोग ये समझेंगे ब्रैग condition. तो ब्रैग condition क्या होता है, तो ब्रैग condition देखिए यहाँ पे, जैसे कि मान लीजिए इंसिडेंट रे इस तरीके से आ रही है, अब इसको हम इंसिडेंट रे मानेंगे और ये हमारी रिफ्लेक्टेड रे है। तो पहले हमारे एटम से यहाँ से कुछ क्या हो गया, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गया और कुछ यहाँ पे ट्रांसमिट हो गया, तो ये दूसरे एटम से ऐसे रिफ्लेक्ट होगा। तो यहाँ इसके बीच में क्या होता है, कंडीशन होता है। वो कंडीशन होता है two D sine theta is equal to N lambda for constructive interference. अब bragg's law हमें कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए बताता है कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है कब होता है, जब हम इसको ऐसा रिफ्लेक्शन ट्रीट करते हैं। वैसे तो कभी भी हो सकता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, लेकिन ये लॉ जो है पर्टिकुलर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को डिफाइन करता है। तो two D sine theta is equal to N lambda.
ये होता है आपका ब्रैग कंडीशन। देखिए यहाँ पे समझिए, जैसे कि मान लीजिए ये जो है थीटा एंगल से है, ये थीटा एंगल। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँगा, यहाँ पे इन्होंने स्पेकुलर फैशन माना था। क्या माना था? स्पेकुलर फैशन। मतलब क्या है? मतलब ये है जो ये डिफ्रैक्शन है इसको इन्होंने रिफ्लेक्शन माना था, तो इसको हम लोग स्पेकुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। स्पेकुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है? स्पेकुलर रिफ्लेक्शन मतलब मिरर लाइक रिफ्लेक्शन, इस तरीके से मिरर में जैसे रिफ्लेक्शन होता है उसको हम कहते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, हम नॉर्मल और इसके बीच का एंगल नहीं लेते हैं, बल्कि ये क्रिस्टल प्लेन, ये आपका क्रिस्टल प्लेन है और इंसिडेंट रे के बीच के एंगल को थीटा कहते हैं, यानी कि आई आप कह सकते हैं यहाँ पे, और इसको आर कहते हैं। और वहाँ पे क्या लेते थे हम, यहाँ से यहाँ तक लेते थे। तो ये आपने समझा आई और आर, तो इसको स्पेकुलर रिफ्लेक्शन माना था, तो इसलिए हमने यहाँ पे थीटा एंगल ले लिया। तो ये भी आपका थीटा ही होगा, ये भी आपका थीटा होगा। और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, और ये भी आप, ये आपका कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, ऐसे आप मान सकते हैं। तो यहाँ पे जो ये रिलेशन है two D sine theta is equal to N lambda, ये डी है इंटरप्लेनर स्पेसिंग, यानी कि क्रिस्टल प्लेन के बीच की डिस्टेंस, और साइन थीटा आप समझ ही गए, यहाँ पे थीटा एंगल हमने लिया है। और यहाँ पे एन लेमडा क्या है, एन लेमडा जो होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए कंडीशन होता है। अगर ये एन लेमडा के बराबर होता है आपका पाथ डिफरेंस, तो ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस शो करेगा, अदरवाइज ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस शो करेगा। तो ये आपने समझा। अब देखिए पाथ डिफरेंस का मतलब क्या है कि मतलब उनके बीच में टू पाई का डिफरेंस हो सकता है, कितने का डिफरेंस हो सकता है, टू पाई का, और इस तरीके से आप लेंगे तो आपका कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। ये ज़ीरो का भी डिफरेंस हो सकता है, ज़ीरो टू पाई, और ऐसे ऐसे आप ले सकते हैं। मतलब वन साइकिल का डिफरेंस होना चाहिए। वन साइकिल का मतलब ये इस तरीके से डिफरेंस होगा, तभी ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस शो करेगा वेव। आप समझिए इसको और अच्छे से यहाँ पे डेरिवेशन में। तो यहाँ पे हम लोग ने इस तरीके से फिगर इसका बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका रे जो है इंसिडेंट हो रहा है और यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा है, फिर यहाँ पे कुछ रे क्या हो रहा है, ट्रांसमिट होके यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो हमें क्या करना है, पाथ डिफरेंस निकालना है। तो पाथ डिफरेंस आपको मालूम है कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए क्या होता है, एन लेमडा होता है। पाथ डिफरेंस जो भी होता है वो एन लेमडा के बराबर होता है फॉर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इसको थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करिए। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो है ए और ये इस तरीके से गया है, ये पहला वाला रे, पहला वाला यहाँ से यहाँ पे गया, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कम डिस्टेंस तय किया गया, यहाँ से यहाँ से यहाँ देखिए आप कम डिस्टेंस तय किया गया, और यहाँ से अगर यहाँ से आप यहाँ देखें तो ये थोड़ा सा एडिशनल डिस्टेंस है। क्या है, एडिशनल डिस्टेंस, मतलब इसी रे को थोड़ा सा एक्स्ट्रा तय, तय करना पड़े, यहाँ से यहाँ भी आने में, यहाँ से आने में, बाकी यहाँ से तो सेम है डिस्टेंस। तो हमें क्या करना है, पाथ डिफरेंस निकालना है दोनों वेव्स का, या फिर दोनों रेज भी आप कह सकते हैं यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, पाथ डिफरेंस निकालना है दोनों रे का। तो पाथ डिफरेंस मतलब कि A B plus B C, ये हमारा पहले वा, ये दूसरे वाले का A B plus B C हो गया, यहाँ से यहाँ तक का पाथ, और यहाँ ए सी इसका पाथ। तो इन दोनों के पाथ का हमें डिफरेंस निकालना है, ए सी डैश का, सॉरी।
तो A B plus B C minus A C dash जब हम करेंगे तो हमें पता चल जाएगा पाथ डिफरेंस क्या है दोनों वेव्स का, मतलब यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक। तो ये हमें पाथ डिफरेंस निकालना है। तो path difference A B plus B C minus A C dash is equal to N lambda. ये है हमारा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए केस कि पाथ डिफरेंस आपका अगर एन लेमडा के बराबर है तो आपका क्या होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, मतलब ये दोनों वेव्स मिलेंगी तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, तब आपकी इंटेंसिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। तो ये आपने समझा पाथ डिफरेंस किसके बराबर होगा, एन लेमडा के फॉर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अब चलिए इसको हम लोग ड्राइव करते हैं, थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, यानी कि हमारी जो कंडीशन है two D sine theta is equal to N lambda, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। यानी ये पाथ डिफरेंस है और ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए कंडीशन है। लेमडा मतलब वेवलेंथ। देखिए यहाँ पे इन ट्रायंगल ओ ए बी में हम आएंगे पहले, ओ ए बी में, तो ओ ए बी में आप जानते हैं कि यहाँ पे अगर हम साइन थीटा लगा दें तो पी बाई एच हो जाएगा। पी मतलब क्या है, यहाँ पे जो डी है ये हो जाएगा पी हमारा, ये परपेंडिकुलर। डी आपको मालूम है दो प्लेन के बीच की डिस्टेंस होती है, D by A B, P by H hypotenuse से हो जाएगा। तो A B is equal to D by sine theta, ये हमने निकाल लिया ए बी, क्योंकि हमें देखिए A B B C A C dash निकालना है, तो ये हमने ए बी निकाल लिया। सिमिलरली हम ओ सी बी में आएंगे तो हमें मिल जाएगा, हमें बी सी मिल जाएगा। सिमिलरली देख सकते हैं आप यहाँ पे अगर आप साइन थीटा लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, डी बाई बी सी हो जाएगा, B C is equal to D by sine theta. तो ये आपने निकाल लिया। अब हम लोग चलिए आते हैं in triangle A C C dash में, ए सी सी डैश, क्योंकि हमको चाहिए ए सी डैश भी चाहिए, इसकी भी ज़रूरत है। हमने ए बी बी सी तो निकाल लिया, ए सी डैश भी तो चाहिए। <coughs> तो ए सी डैश के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस ट्रायंगल में जब हम आएंगे तो हम लगाएंगे cos theta. Cos theta is equal to होता है बेस बाई हाइपोटेनस, तो बेस है हमारा ए सी डैश और हाइपोटेनस ए सी होगा, ये बड़ी वाली साइड ए सी होगी, तो A C dash by A C और यहाँ पे A C dash is equal to A C cos theta, यानी आपने ए सी डैश भी निकाल लिया। लेकिन यहाँ पे मामला फंस रहा है ए सी का, तो ए सी को भी चलिए सॉल्व कर लेते हैं। इस ट्रायंगल में हम देख सकते हैं ए बी सी में, तो ए बी सी को हम दो पार्ट में ब्रेक करके ए सी निकाल लेते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आया। अब हम आते हैं ट्रायंगल ओ ए बी में, ओ ए बी मतलब ए बी सी का हाफ आप कह सकते हैं। तो ओ ए बी में आते हैं तो कॉस थीटा लगाएंगे इस बार, क्योंकि हमको चाहिए ओ ए, तभी तो आप ए सी निकाल पाएंगे। तो cos theta is equal to O A by A B, यानी base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. तो O A by A B, O A is equal to A B cos theta हो जाएगा। फिर ओ ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, D sine, D by sine theta cos theta, क्योंकि ए बी हमारा जो है वो डी बाई साइन थीटा है, यहाँ पे हमने पुट कर दिया कॉस थीटा। फिर ए सी जो होता है वो टू ए के बराबर है, हमको मालूम है, हमने ओ ए निकाल लिया तो ए सी भी पता चल जाएगा। तो A C is equal to two A, यानी कि two D by sine theta cos theta हमने निकाल लिया ए सी। तो अब क्या करेंगे आप, ए सी की वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे तो आपका ए सी डैश थोड़ा सा सॉल्व हो जाएगा। तो A C dash is equal to two D sine theta cos theta, यहाँ से हमने पुट कर दिया, ये वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दिया ए सी की, और ये कॉस थीटा इसका पहले से। फिर A C dash is equal to two D sine theta cos square theta हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। चलिए इस इक्वेशन को, तो A B plus B C minus A C dash, तो हम करते हैं यहाँ पे, तो ए बी ये है हमारा और बी सी ये है हमारा और ए सी डैश माइनस ये, इसको सॉल्व करिए तो आप मिलेगा two d sine theta minus two d sine theta cos square theta. That means common ले लीजिए आप टू डी साइन थीटा, तो हो जाएगा आपका one minus cos square theta. इसको और सॉल्व करते हैं चलिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि two d sine two d by sine theta और वन माइनस कॉस स्क्वायर जो होता है वो होता है हमारा साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ पे एक साइन से एक साइन कैंसिल हो जाएगा तो टू डी साइन थीटा ये आपका आ गया, और ये जो बराबर होगा किसके, एन लैम्डा के, फॉर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो ये आपने निकाल लिया ब्रैग्स लॉ का डेरिवेशन। इस तरीके से आपको करना है, ये बहुत ही सिंपल है, आप इस तरीके से समझ सकते हैं इसको अच्छे से। और ये हमारा ब्रैग्स लॉ है, इसके नोट्स को भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियोस में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.